नमस्कार दोस्तों, D K three home design में आपका फिर से एक बार स्वागत है। मेरा नाम dklonkar है और मैं आपके लिए नए नए प्लान्स, नए नए डिजाइन्स और उसी के साथ साथ पे home design के बारे में लगभग हर तरह की जानकारी चैनल पर लाने की कोशिश करता हूँ। तो आज भी आपके लिए एक बढ़िया सा प्लान लाया हूँ जिसका डिटेल मैं आपको समझाना समझाने वाला हूँ। बीस फीट बाई बीस फीट का यह पूरा कंस्ट्रक्शन का एरिया है। इससे पहले भी एक बीस फीट बाई बीस फीट में यह एक डिज़ाइन हमने बनाया था और प्लान भी हमने बनाया था, उसका कट सेक्शन भी हमने बनाया था, लेकिन ये जो है ये अलग है, ये नया टाइप का है। तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं बीस फीट बाई बीस फीट जो है हमारा फ्रंट है। उसके बाद में यहाँ पर इस साइड में हमारा मेन रोड बताया गया है, जैसे कि यहाँ पर, और यहाँ पर हमने स्टेयर के दिया है जो अंदर से भी यूज़ कर सकते हैं और बाहर से भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम बाइक पार्क कर सकते हैं, आप देख सकते हैं स्टेयर केस के नीचे हम हमारी टू व्हीलर बाइक पार्क कर सकते हैं। और ये स्टेप चढ़ के आप देख सकते हैं इस वरांडे पर पहुंच जाएंगे और यहाँ से हम स्टेयरकेस हमारी यूज़ कर सकते हैं, मतलब हमारी सीढ़ी जो है हम यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से हम ऊपर चले जाएंगे, उसके बाद में यहाँ से टर्न करके हम फर्स्ट फ्लोर पर पहुँच जाएंगे, मतलब ऊपर की मंजिल पर पहुँच जाएंगे। तो ऊपर का फ्लोर भी मैं आपको समझाने वाला हूँ। इसके डिटेल डायमेंशन जो है मैं आपको लास्ट में बताने वाला हूँ। इसका टोटल टोटल मैप जो है, इसका नक्शा जो है डिटेल डायमेंशन के साथ मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। इससे पहले स्टेयर के समझ लीजिए। देखिए यहाँ से हमारी स्टेयर स्टार्ट होती है, हम यू टर्न करके फर्स्ट फ्लोर पर पहुंच जाते हैं। इसके नीचे बाइक भी पार्क कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा मेन डोर रहेगा, ये स्टेप चढ़ के इस वरांडे पर पहुँच जाएंगे। यहाँ से एंट्री करेंगे हमारे लिविंग रूम में। यहाँ पर हमारा मेन डोर, लिविंग रूम का मेन डोर रहेगा। उसके बाद में यहाँ पर हमने लिविंग रूम दिया है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने सोफा सेट बिठाया है। उसके बाद में यहाँ पर हमने टीवी का पैनल बिठाया है, मतलब टीवी यूनिट का पूरा फर्नीचर बना है। और जो हमारी सीढ़ी है यहाँ से अंदर अंदर से भी हम यूज़ कर सकते हैं। आप देख सकते हैं इस साइड में हम आ सकते हैं और यहाँ से हमारी सीढ़ी यूज़ कर सकते हैं, मतलब हॉल से भी हम सीढ़ी यूज़ कर सकते हैं और बाहर से भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ पर हमारा स्टेयरकेस के नीचे हमारा चैनल गेट रहेगा और यहाँ इसके नीचे हम पार्किंग भी कर सकते हैं हमारे टू व्हीलर। उसके बाद में आगे चलते हैं, देखिए यहाँ पे कॉमन टॉयलेट बाथरूम दिया है जो हम लिविंग रूम से डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं, किसी की प्राइवेसी हमें डिस्टर्ब करने की ज़रूरत नहीं है। उसके पीछे यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बेडरूम बताया गया है और यहाँ पर एक किचन बताया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये किचन है। यहाँ पर एक छोटा सा किचन में एक पूजा रूम भी हमने एडजस्ट किया है। उसके बाद में यहाँ पर हमने किचन ओटा बताया है। उसके बाद में यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर एक बेडरूम बताया गया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर हम बेड लगा सकते हैं। और यहाँ पर जो खाली वॉल दिख रही है यहाँ पर हम टीवी लगा सकते हैं, मतलब एलईडी लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ये ग्राउंड फ्लोर पर एक वन बीएचके प्लान हमने बिठाया है। उसके बाद में फर्स्ट फ्लोर पर आप देख सकते हैं, देखिए ग्राउंड फ्लोर से एंट्री यहाँ पर फर्स्ट फ्लोर पर हो जाएगी हमारी स्टेयरकेस से यहाँ पर। और यहाँ से मतलब ये जो पूरा एरिया बनाया गया है, ये हमारा सीट आउट का एरिया है। मतलब यहाँ पर हम चेयर्स वगैरह डाल के बैठ सकते हैं, यहाँ पर चाय वगैरह ले सकते हैं। यहाँ पे छोटा सा एक लॉन बताया है। तो ये पूरी, ये जो पूरा एरिया जो रहेगा हमारा बालकनी के तौर पर रहेगा, आ, मतलब सीट आउट के तौर पर रहेगा, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर एक बेडरूम बताया है जो बड़ा सा साइज़ है। इस बेडरूम से यहाँ पर हम गैलरी में भी एंट्री कर सकते हैं। यहाँ पर हमारा डोर रहेगा और यहाँ से इस रोड की तरफ जो हमारी बालकनी रहेगी, यहाँ पर ये बालकनी हम यूज़ कर सकते हैं। तो ये जो है हमारा फ्रंट रहेगा, ठीक है। तो ये बालकनी हम इस बेडरूम से भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर हमने कॉमन टॉयलेट बाथरूम जैसे कि नीचे दिया था वैसे ही एज इट इज़ ऊपर सेम लिया है। उसके बाद में नीचे जो बेडरूम था यहाँ पर आप देख सकते हैं ये बेडरूम भी हमने सेम दिया है। मतलब आप देख सकते हैं ऊपर जो है दो बेडरूम है और नीचे जो है एक बेडरूम है। और यहाँ पर जो किचन दिया गया था यहाँ पर हमने सीट आउट दिया है। तो इस टाइप में ये टोटल जो है हमारा थ्री बी एच के प्लान होता है, मतलब तीन बेडरूम और एक लिविंग रूम एक किचन और स्टेयरकेस यहाँ से बाहर से दिया है। मतलब रेंट के हिसाब से भी ऊपर का अगर आपको फ्लोर देना है तो ये स्टेयरकेस काफ़ी यूज़फुल रहेगी। अब इसका मैप है, इसका नक्शा जो है वो किस टाइप में बना था वो भी एक बार देख लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हम देख सकते हैं ये ग्राउंड फ्लोर का नक्शा है। 20 फीट बाय 20 फीट का पूरा प्लॉट का एरिया है, जिसमें यहाँ पर आप देख सकते हैं ये थोड़ा सा बाहर लिया है और आपके हिसाब से आप आजू बाजू में जगह छोड़ सकते हैं। यहाँ पर स्टेप चढ़ के इस वरांडे पर पहुँच जाएंगे, यहाँ से एंट्री करेंगे हमारे लिविंग रूम में। 11 फीट 7 इंच बाय 8 फीट 8 इंच का हमारे लिविंग रूम का साइज़ है। मतलब यहाँ से यहाँ तक 11 फीट 7 इंच है और यहाँ से यहाँ तक 8 फीट 8 इंच है। यहाँ से हमने सीढ़ी दी है, देखिए तीन फीट वाइड यहाँ पर एक वोटा रहेगा। यहाँ से हमारी स्टेयर स्टार्ट होती है और यू टर्न करके फर्स्ट फ्लोर पर पहुँच जाते हैं। यहाँ पर कॉमन टॉयलेट बाथरूम दिया है, थ्री थ्री तीन फीट छः इंच बाय छः फीट दो इंच का यहाँ पर इसका साइज दिया गया है। और किचन का साइज जो है यहाँ से यहाँ तक छः फीट सात इंच है, उसके बाद में लेंथ में नौ फीट छः इंच है। मतलब six feet seven inch by nine feet six inch का हमारे किचन का साइज मिलता है। और किचन को विंडो यहाँ पर दिया है और अगर आप चाहे तो यहाँ पर भी दे सकते हैं। लास्ट में हमारा बेडरूम है सात फीट नौ इंच बाय नौ फीट छः इंच का, मतलब सेवन फीट नाइन इंच यहाँ से यहाँ तक है, नौ नाइन फीट सिक्स इंच यहाँ से यहाँ तक है। यहाँ पर एक विंडो बताया, अगर आप चाहे तो इस साइड में विंडो लगा सकते हैं। तो आप देख सकते हैं ग्राउंड फ्लोर पर 20 फीट बाय 20 फीट में एक वन बी एच के प्लान हमने बिठाया है। और फर्स्ट फ्लोर का देख लेते हैं। देखिए फर्स्ट फ्लोर पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जैसे कि हमने बताया था नीचे जो किचन था उसको हमने सीट आउट बताया है यहाँ पर। उसके बाद में यहाँ पर हम बेडरूम बताया, जो लिविंग रूम था उसके ऊपर हमने बेडरूम बनाया है, ग्यारह फीट सात इंच बाय आठ फीट आठ इंच का इसका साइज़ है। यहाँ पर एक बालकनी दिया है। उसके बाद में बेडरूम जो नीचे था उसी टाइप में ऊपर भी लिया है, सात फीट नौ इंच बाय नौ फीट छः इंच का इस बेडरूम का साइज दिया गया है। तो ऊपर दो बेडरूम, एक सीट आउट और यहाँ पर स्टेयरकेस और यहाँ पर एक अटैच टॉयलेट बाथरूम दिया है। तो कुल मिलाकर थ्री बी एच के प्लान यह कंप्लीट हो चुका है। तो 20 फीट बाय 20 फीट का मतलब लगभग 400 स्क्वायर फुट का पूरा एरिया आता है।
मतलब आज की डेट में, आज की डेट जो है छब्बीस छः दो हज़ार बीस है। आज की डेट में लगभग यह जो है दस लाख के अंदर पूरा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हो चुक हो, हो सकता है। तो आशा करता हूँ कि आज का यह जो प्लान है आपको डिटेल में समझ में आया और पसंद भी आया है। अगर आपको ये प्लान पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें, और अगर आपको लगता है इस वीडियो से किसी का फ़ायदा हो सकता है तो इस वीडियो को शेयर भी ज़रूर करें। और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे एक बार रिक्वेस्ट है, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि लगभग हज़ारों की तादाद में यहाँ पे प्लान्स और डिज़ाइन हमने अपलोड किए हैं और आने वाले समय में और भी हज़ारों प्लान्स और डिज़ाइन हम इस चैनल पर लाने वाले हैं। तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और बाजू में जो बेल का आइकन है वह ज़रूर दबाए, ताकि हम जो भी वीडियो अपलोड करते हैं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, मतलब उसका मैसेज आप तक पहुँच सके। और अगर आपको भी प्लान की या डिज़ाइन की ज़रूरत है तो हम डिस्क्रिप्शन में आप हमारे ऑफिस के नंबर दे रहे हैं, उन नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या तो व्हाट्सअप कर सकते हैं। लेकिन हम जो भी सर्विस देते हैं उसके नॉमिनल चार्जेस लेते हैं, वो चार्जेस जो आपको ऑनलाइन पे करना पड़ते हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपने जो आपका कीमती समय दिया है उसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।